Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल STUDY PLUS में। और दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक अति महत्वपूर्ण वीडियो जो संबंधित है उत्तराखंड प्रश्नोत्तरी सीरीज से। और आज हम बात करेंगे उत्तराखंड प्रश्नोत्तरी 17 की, और इसमें हम बात करेंगे आज के 15 प्रश्नों की जो आने वाले सभी उत्तराखंड एग्जाम में आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण और बहुत हेल्पफुल होंगे। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को कीजिए एक्टिवेट ताकि आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के प्रश्नोत्तरी सीरीज। तो, आ, लास्ट वीडियो में मैंने आपसे कुछ प्रश्न पूछे थे, तो शुरुआत करते हैं उन्हीं वीडियो से जो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे प्रश्न पूछे थे उनके उत्तर इसमें बताने हैं। तो लास्ट वीडियो का पहला प्रश्न जो है आपके लिए, किस नगर की, आ, किस नगर को अंग्रेजी सरकार ने गोविंदगढ़ की संज्ञा दी थी? तो यह नगर था काशीपुर नगर, क्योंकि काशीपुर जो नगर था यह कुमाऊं का सर्वाधिक, आ, जाने जाने वाला नगर था। मतलब सर्वाधिक यहाँ पर क्रांतिकारी गतिविधियाँ होती थी और उग्रवादी गतिविधियाँ सबसे ज़्यादा होती थी। और क्योंकि गोविंद बल्लभ पंत का गढ़ माना जाता है काशीपुर, तो इसलिए इसको गोविंदगढ़ की संज्ञा अंग्रेजों ने दी थी। तो इससे संबंधित एक क्वेश्चन और है जिसको मैं आज की वीडियोस में आगे आपको बताऊंगा। अगला क्वेश्चन है, भरहुत वेदिका नामक, अ, अ, जो रचना है वो किसकी है? भरहुत वेदिका जो रचना है यह की थी सतीश चंद्र काला ने। क्वेश्चन नंबर 15, नायक सुधार कानून कब पारित किया गया? नायक जाति से संबंधित यह कानून था, ठीक है, आप जानते हैं नायक जाति की उत्पत्ति चंद वंश के, अ, जो भारती चंद है राजा उनके समय की मानी जाती है, ऐसा एटकिंसन कहते हैं। और इनके सामाजिक उत्थान के लिए बाद में कुमाऊं परिषद ने बहुत कार्य किए, ठीक है, और इसी का परिणाम है नायक सुधार कानून। तो यह जो पारित हुआ था यह 1928 में पारित कर दिया गया, ठीक है। तो दोस्तों यह थी लास्ट वीडियो के प्रश्नों के कुछ उत्तर। तो लास्ट वीडियो से संबंधित यह प्रश्न थे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की प्रश्नोत्तरी सीरीज। आज की प्रश्नोत्तरी सीरीज का पहला प्रश्न है आपके लिए, भागीरथी और जलंधरी नदियों के संगम पर स्थित है, इसमें से कौन सा स्थान इन दो नदियों के संगम पर स्थित है आपको बताना है। आपके ऑप्शन है Mukhwa, B Harsil, C Rishikesh, D Tharali, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो है, जो इसमें, अ, स्थित है यह, ठीक है, तो यह स्थित है हरसिल, ठीक है। तो हरसिल जो है, हरसिल के पास यह दोनों नदियां मिलती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गुलाबी कांठा बुग्याल किस जनपद में स्थित है? गुलाबी कांठा बुग्याल जो स्थित है आपके पास ऑप्शन है चमोली, उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग, पिथौरागढ़। तो इसका राइट आंसर है उत्तरकाशी।
ठीक है, उत्तरकाशी में गुलाबी कांठा बुग्याल स्थित है। क्वेश्चन नंबर तीन, सोलायांगटी नदी किसकी सहायक नदी है? <clears throat> आपके ऑप्शन है काली नदी, पश्चिमी धौलीगंगा, धौली पूर्वी धौलीगंगा या अलकनंदा। ठीक है, तो सेलायांगटी जो सहायक नदी है यह है पूर्वी धौलीगंगा की। ठीक है, पूर्वी धौलीगंगा नदी की सहायक नदी है। क्वेश्चन नंबर चार, श्री अटल अखाड़ा किस देवता से संबंधित है? श्री अटल अखाड़ा जो है किस देवता से संबंधित आपको बताना है। अखाड़े आप जानते हैं, जैसे साधु लोग होते हैं उनके अपने अपने अखाड़े होते हैं। ठीक है, तो यह एक देवता को मानते हैं और उस हिसाब से अपना अखाड़ा एक बनता है। तो इसका आपके ऑप्शन है कार्तिकेय से, गणेश से, शिव से या हनुमान से। ठीक है, तो जो श्री अटल अखाड़ा है यह संबंधित है श्री गणेश से। क्वेश्चन नंबर पाँच, उत्तराखंड में मामूल क्या है या मामूल क्या था? ठीक है, उत्तराखंड में जो मामूल था तो आपके ऑप्शन है एक व्यंजन, बी स्थायी <clears throat> स्थानीय देवता, तीन एक कर, चार एक आभूषण। ठीक है, मामूल जो है उत्तराखंड का एक कर हुआ करता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छः, स्वच्छंद हिमाद्री किस जिले में स्थित है? आपके ऑप्शन है Chamoli, B Uttarkashi, C Tehri, D Pithoragarh. स्वच्छंद हिमाद्री जो है गंगोत्री के एक सहायक हिमानी है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तरकाशी। क्वेश्चन नंबर सात, प्रसिद्ध हैंगमैन्स वे नामक स्थान कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध हैंगमैन्स वे जो नामक स्थान है आपको बताना है। आपके ऑप्शन है A Nainital, B Kausani, C Mussoorie, D Almora. तो इसका राइट आंसर है नैनीताल। नैनीताल में स्थित है हैंगमैन्स वे। क्वेश्चन नंबर आठ है, नैनीताल स्थित गांधी मंदिर का शिलान्यास किसने किया था? आपके ऑप्शन है गोविंद वल्लभ पंत ने, B Badridutt Pandey, C Mahatma Gandhi, D Sarla Behn. जो गांधी मंदिर है नैनीताल में स्थित है, ये तो आप जानते हैं। जब गांधी जी पहली बार सन उन्नीस सौ उनतीस में आए थे तब इस का शिलान्यास उन्होंने खुद ही किया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर गांधी जी। उन्नीस सौ उनतीस में गांधी जी जब यहाँ पर आए थे तब उन्होंने अपने हाथों से गांधी मंदिर एक भवन का निर्माण किया था, जिसको बाद में उनके सहयोगियों ने इसका नाम गांधी मंदिर रखा था, नैनीताल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, चौखम दून किस जनपद में स्थित है? ठीक है, चौखम दून जो स्थित है आपके ऑप्शन टिहरी, पौड़ी, चमोली, देहरादून। तो इसका राइट आंसर है पौड़ी में। ठीक है, चौखम दून कहाँ है? पौड़ी में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस में। क्वेश्चन नंबर दस है, कुमाऊं में किसके नेतृत्व में व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत हुई थी? ठीक है, व्यक्तिगत सत्याग्रह आप जानते हैं, व्यक्तिगत सत्याग्रह जो स्टार्ट हुआ था गांधी जी द्वारा 1940 में। प्रथम सत्याग्रही उन्होंने विनोबा भावे को और द्वितीय जो जवाहरलाल नेहरू और तृतीय जो थे पटेल को बनाया गया था। यानी कि पहली गिरफ्तारी जो दी थी भावे ने दी थी, विनोबा भावे ने, द्वितीय दी थी जवाहरलाल नेहरू ने, तृतीय पटेल ने दी थी। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत कुमाऊं में भी हुई, ठीक है, और गढ़वाल में भी हुई। तो कुमाऊं में व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत जो हुई थी, आपके ऑप्शन है Prayagdutt Pant, B Govind Ballabh Pant, C Hargovind Pant, D Badridutt Pandey. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गोविंद बल्लभ पंत ने इसकी शुरुआत की थी जब वो नैनीताल से हल्द्वानी की तरफ गए थे इस आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अंग्रेज शासकों ने किस नगर को काली सूची में शामिल किया था, ब्लैक लिस्ट में शामिल किया था इस नगर को, क्योंकि अंग्रेज लोग जानते थे कि इस नगर में सबसे ज़्यादा क्या हो रहे हैं, सत्याग्रही हैं और सर्वाधिक यहाँ पर ऐसी घटनाएं घटित हो रही हैं जो अंग्रेजी सरकार को नुकसान पहुँचाती हैं। तो आपके ऑप्शन है नैनीताल, अल्मोड़ा, बागेश्वर, काशीपुर। तो इसका राइट आंसर है काशीपुर, ठीक है, जो मैंने अभी पहले आपको बताया था गोविंदगढ़, तो इसी को काशीपुर को ही उन्होंने ब्लैक लिस्ट में शामिल किया था इस नगर को कुमाऊँ के, क्योंकि अंग्रेज़ लोग जानते थे कि यहाँ से क्या है कि वो हमेशा इस नगर से भयभीत रहते थे, मतलब इसके सचेत रहते थे इस नगर के प्रति, ठीक है। आज का क्वेश्चन नंबर बारह, कुमाऊं में सर्वप्रथम कुली एजेंसी कहाँ खोली गई? आपके ऑप्शन है अल्मोड़ा, नैनीताल, पिथौरागढ़ और सल्ट। कुली एजेंसी की स्थापना सर्वप्रथम गढ़वाल में की गई थी जोत सिंह नेगी द्वारा, ठीक है। और इनका काम था कि गांव-गांव से कुली फ्री में ना मंगवा के गांव से पैसा लेके ये क्या करते थे, एक चंदा इकट्ठा करते थे और उस गांव के बदले यह कुली रखवाते थे, यानी कि जो लोग काम करते हैं कुली का उनको ये उससे सामान ढुलवाते थे, ठीक है। तो गढ़वाल में बहुत ज़्यादा पॉपुलर रही और वहाँ पर सफल भी रही। तो कुमाऊँ में इसको खोलने के लिए जब बात आई तो कुमाऊँ में सबसे पहले कहाँ खोली गई, तो आपके ऑप्शन है अल्मोड़ा, नैनीताल, पिथौरागढ़ या सल्ट में। तो सर्वा सर्वप्रथम 1915-16 में इसकी शुरुआत नैनीताल में की गई थी और नैनीताल में यह खोली, हालांकि यह कुमाऊँ में ज़्यादा प्रचलित नहीं हुई और जल्दी बंद हो गई, यहाँ पर ये ज़्यादा सफल नहीं हो पाई, लेकिन गढ़वाल में काफ़ी सफल रही थी। तो कुमाऊँ में सर्वप्रथम कुली एजेंसी जो खोली गई थी वो खोली गई थी नैनीताल में। तो दोस्तों यह थे आज के प्रश्न पंद्रह। अब आपको नेक्स्ट प्रश्न के उत्तर देने हैं मुझे, तो आप मुझे कमेंट करके कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए और इनके उत्तर मुझे बताइए। अल्मोड़ा नगर पालिका में कब राष्ट्रीय झंडा फहराया गया? आज का तेरहवां क्वेश्चन जो आपके लिए है, कब नगर पालिका में राष्ट्रीय झंडा फहराया गया? आपके ऑप्शन है 25 मई 1930, 26 जून 1930, 27 मई 1930 या 27 जून 1930। चौदहवां क्वेश्चन है, कुली बेगार आंदोलन के दौरान किसने कुली बेगार नामक पुस्तक लिखी थी? ठीक है, आपके ऑप्शन है गोविंद बल्लभ पंत, बद्रीदत्त पांडे, बद्रीदत्त जोशी या प्रेम बल्लभ पांडे, ठीक है। आ, अगला ऑप्शन है ना, सॉरी अगला क्वेश्चन है पंद्रहवा, स्टोवेल प्रेस की स्थापना कब की गई? सन 1910 में, बी 1913 में, 1915 में या 1918 में। तो दोस्तों इन इन जो प्रश्न मैंने आपको दिए हैं, इन प्रश्नों के उत्तर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में देने हैं, तो फटाफट आप कमेंट कीजिए, ठीक है। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इन्हीं प्रश्नों के साथ इनके उत्तर लेते हुए, ठीक है। तो तब तक।